Hi good morning everyone, this is Punit here. आज का जो क्वेश्चन है वो ये है कि यूरोपियन कंट्री ने भारत का डिस्कवरी क्यों किया। आप हमेशा सुने होंगे कि वास्को डी गामा जो था उन्होंने जो है भारत की खोज की। तो आज इसी क्वेश्चन को हम लोग डिस्क्राइब करेंगे, क्या सच में यूरोपियन कंट्री ने भारत की डिस्कवरी किया था? अगर किया था तो क्यों किया था डिस्कवरी? आपको पता होना चाहिए कि हमारा जो भारत देश था ना, ऐसा नहीं है कि भारत देश को कोई जानता नहीं था तो उसका डिस्कवरी किया गया, नहीं, ऐसा नहीं था। जो यूरोपियन कंट्री ने जो भारत का डिस्कवरी किया ना, वो एक सी रूट का डिस्कवरी किया। लैंड रूट से तो हमको सब जानता था, सभी कंट्री से हमारा व्यापार होता था, मतलब इटली रोम की बात कर रहा हूँ मैं, उस सबसे हमारा पहले से व्यापार होता था, सभी कंट्री से व्यापार होता था। तो यहाँ डिस्कवरी नहीं हो रहा है, यहाँ सी रूट का डिस्कवरी हो रहा है, मतलब समुद्र के द्वारा कैसे भारत की ओर जाएंगे इसका डिस्कवरी किया जा रहा है। तो आज का क्वेश्चन यही है कि यूरोपियन ने भारत का सी रूट का डिस्कवरी क्यों किया, क्या इसके पीछे उस लोग का मकसद था? क्योंकि आप देखते हैं ना कि वो लोग हमारे देश आते हैं और हमारे देश को कॉलोनी बना लेते हैं, तो ये पढ़ना बहुत ज़रूरी हो जाता है। क्या सच में पहले से माइंडसेट उसका ऐसा था? ऐसा तो नहीं था कि मतलब पहले से वो मूड बना के आए थे कि भारत को कॉलोनी बनाएंगे, नहीं, ऐसा कुछ नहीं था, ठीक है। उन्होंने ट्रेड करने के लिए ही आए थे, लेकिन मैंने पिछले लेक्चर में भी बताया था आपको कि मतलब ऐसा सर्कमस्टांसेस भारत में हुआ, उन्होंने क्या उसका फ़ायदा उठाया और एक पॉलिटिकल पावर के रूप में खुद को डेवलप किया, ठीक है। तो आज का जो क्वेश्चन है वो है कि why did European want to discover the sea route of India? India के समुद्र के रास्ते का खोज यूरोपियन क्यों करना चाहते हैं, ठीक है। अभी देखो, भारत का मैंने बताया कि लैंड रूट से सभी देश के साथ व्यापार होता था, बाई रोड सभी देश के साथ व्यापार होता था, लेकिन समुद्र के द्वारा रास्ता जो है यूरोपियंस को नहीं पता था। लेकिन सबसे पहला क्वेश्चन तो ये रहा कि सर ये यूरोपियन करना क्यों चाहते हैं हमारे देश में, हमारे देश का डिस्कवरी क्यों करना चाहते हैं, हमारे देश का सी रूट का डिस्कवरी क्यों करना चाहते हैं? तो मैं पांच पॉइंट इसमें बताऊंगा, पांच रीजन बताऊंगा कि वो लोग क्यों डिस्कवर करना चाहते हैं। देखो मेरा एम जो है वो है कि मतलब बाई क्वेश्चन के द्वारा आपको पूरा modern history पढ़ाऊँ, ठीक है, पूरा modern history के बारे में बताऊँ। जो सबसे पहला रीजन है कि उन्होंने डिस्कवर क्यों किया, तो देखो सबसे पहला रीजन है hegemony of Arabic and Italian traders. इसका मतलब क्या हुआ कि देखो हमारे देश में जो सामान सब जो जाकर के यूरोप में बिकते थे ना पहले, वो क्या होता था कि हमारे देश से सामान को पहले क्या करते थे अरबिक लोग, जो अरबिक लोग होते थे मतलब टर्की ईरान के लोग होते थे, ये जो थे सामान को उठाते थे और उठा करके टर्की के थ्रू जो है इटली पहुंचाते थे, और इटली में फिर उस सामान को इटली में लेकर के इटली का जो ट्रेडर होते थे, इटली का जो व्यापारी, वो पूरे यूरोप में। अब देख से जो सामान भारत से जा रहा है मेन रोल हो रहा है, एक हो रहा है अरबिक ट्रेडर का, एक हो रहा है इटालियन ट्रेडर का, कि जहाँ कंपटीशन केवल दो लोग का है, मतलब दो ही लोग इसमें भागीदारी है, मतलब एक इटली के ट्रेडर है और एक कौन है कि अरबिक ट्रेडर। इस वजह से क्या होता था कि कंपटीशन बहुत ही ज़्यादा कम से, इस वजह से क्या करते थे ये दोनों लोग, अरबिक और इटली ट्रेडर, इटालियन ट्रेडर्स जो थे, इटालियन के व्यापारी जो थे, ये सामान को बहुत ज़्यादा प्राइस को हाइक करके बेचते थे।
मतलब सामान को बहुत बढ़ा के बेचते थे। यूरोप पहुंचते पहुंचते उस सामान का दाम बहुत ज़्यादा हो जाता था। इस वजह से यूरोपियन परेशान थे। ओके सर, ये कौन सा सामान था जो यूरोपियन को इतना ज़रूरी था जो भारत से ले जा रहा है वहाँ पर? तो आपको पता होना चाहिए कि यूरोप में छः महीने तक ठंडा रहता है, यूरोप में सिक्स मंथ तक बहुत ही ज़्यादा कोल्ड रहता है। अगर इतना कोल्ड रहेगा तो आप समझ सकते हैं कि वहाँ कोई भी जो है फसल अच्छा से नहीं होगा। फसल अच्छा से नहीं होगा तो वहाँ फूड को प्रिजर्व करके रखना पड़ेगा बहुत दिनों तक। खाना को प्रिजर्व करके रखने के लिए मसाले की ज़रूरत होती है। तो स्पेशली जो है मसाला ट्रेड जो है ना, स्पाइसेस ट्रेड बहुत ज़्यादा नेसेसरी था यूरोपियंस के लिए, क्योंकि खाना को प्रिजर्व करके रखना था, क्योंकि ठंडा बहुत होता है यूरोप में। तो क्या होता था, इसी स्पाइसेस ट्रेड वहाँ यूरोप पहुँचते पहुँचते बहुत ज़्यादा हाई कॉस्ट हो जाता था। इससे यूरोपियन लोग जो थे, यूरोप के सभी कंट्री जो थे परेशान थे। वो चाहते थे कि भारत का एक ऐसा रोड का खोज हो, ऐसा सी रूट का खोज हो, क्योंकि देखो आप यूरोपियन सब हमेशा समुद्र के बगल में बसा हुआ कंट्री है, तो समुद्र के बगल में बसा हुआ कंट्री है, तो लोग चाहते थे कि सी रूट का खोज आएगा, खोज हो जाएगा ना, तो हम लोग डायरेक्ट इंडिया से सामान खरीद सकते हैं, तो फिर ये इटली के और अरब के ट्रेड पे डिपेंड रहना नहीं होगा। तो इसीलिए चाहते थे। पहला रीजन क्या था, hegemony of Italy and Italian and Arabic traders. ये दोनों लोग का हेजीमोनी था, इसी दोनों लोग पे निर्भर था। यही दोनों लोग जो थे प्राइस को हाइक करके बेचते थे यूरोप में, जिस वजह से यूरोप के लोग परेशान, हेजीमोनी, ठीक है, ये हो गया। दूसरा रीजन क्या था कि देखो, एक जो अभी जो तुर्की है, जिसे पहले टर्की बोला जाता था, आज उसका नाम तुर्की हो गया। आप देखे होंगे कि भारत के ऊपर ईरान और ईरान के उस साइड जो है टर्की आता है। तो जो टर्की, टर्की में जो मेन पॉइंट था, मतलब हम क्या बताए थे कि भारत से सामान पहले टर्की जाता था और टर्की से इटली जाता था, इटली पूरे यूरोप में बेचते थे। तो अभी टर्की में जो आज के समय में जो इस्तानबुल शहर है ना, जो टर्की की राजधानी है ना, उसको पहले कॉन्स्टेंटिनोपल्स बोला जाता। तो चौदह सौ तिरपन में क्या होता है कि कॉन्स्टेंटिनोपल पे जो है ऑटोमन एम्पायर जो है कब्जा कर लेते हैं। ऑटोमन एम्पायर एक पूरा मुस्लिम, मतलब, मतलब जो टर्किश जो थे, ऑटोमन टर्किश जो थे, वो पूरे कॉन्स्टेंटिनोपल पे अधिकार कर लेते हैं और वो ट्रेड को रोक देते हैं। कहते हैं कि इंडिया से कोई ट्रेड इधर से इधर नहीं होगा, मतलब कि ईस्ट टू वेस्ट का ट्रेड नहीं होगा। आपको ऐसा क्या, देखो हमें उस समय ना मतलब बहुत ज़्यादा टेंशन था क्रिश्चियन और इस्लाम के बीच में, हमेशा बहुत ज़्यादा टेंशन। मैं एक रीज़न ये भी आपको बताऊंगा कि टेंशन जो था बहुत हाई था इस्लाम और क्रिश्चियन के बीच में, ठीक है। तो ऑटोमन एम्पायर के द्वारा कैप्चर कर लिया जाता है टर्की के शहर इस्तानबुल को, जिससे होकर के भारत की सामान यूरोप तक पहुंचता था। तो कॉन्स्टेंटिनोपल पे टर्किश ऑटोमन एम्पायर जो है, ऑटोमन सुल्तान महमूद सेकेंड जो थे, इन्होंने क्या कर दिया, कैप्चर कर लिया और ब्लॉक कर दिया ट्रेड विथ इंडिया, इंडिया के साथ ट्रेड को। अभी देखो ट्रेड अगर ब्लॉक हो जाएगा ना तो यूरोपियन तो परेशान हो जाएगा, क्योंकि उन लोग को स्पाइसेस नहीं मिलेगा, तो वो लोग खाना क्या खाएंगे।
इस वजह से भी जो है मतलब थोड़ा मोड़ा ट्रेड होता था, ऐसा नहीं कि मतलब पूरा बंद कर दिया गया, ऐसा नहीं है। मतलब इस वजह से भी यूरोपियन परेशान थे, क्योंकि जैसे ही मतलब ऑटोमन एम्पायर के द्वारा कॉन्स्टेंटिनोपल्स को कैप्चर कर लिया गया और मतलब जो ट्रेड था इंडिया के साथ, ईस्ट के साथ, वो बहुत ज़्यादा बाधित हो गया, तो यूरोपियंस परेशान हो गए। उनको लगा कि नहीं, इस ऐसे रास्ते से तो होगा नहीं और दूसरा रास्ता हम लोग को डिस्कवर करना होगा। तो दिस इज द ऑन, मतलब ये एक मेन रीजन है कि कॉन्स्टेंटिनोपल्स पे जो है कैप्चर किया गया ऑटोमन एम्पायर के द्वारा। इसको एक मेन रीजन के रूप में देखा जाता है कि यही रीजन था कि जो यूरोपियन ने सी रूट का खोज किया भारत। नहीं आया समझ, ऐसा नहीं है कि देखो भारत का खोज डायरेक्ट नहीं हो गया। आपको पता होगा पहले बार्थो बार्थोलोम्यू डियाज जो थे, पहले वो पुर्तगाल से आए थे भारत को खोज करने के लिए, लेकिन वो क्या, अभी देखो भारत का खोज कैसे हुआ है, तो आप ध्यान से देखो कि ये पुर्तगाल स्पेन सब कहाँ पे है। ये हमेशा देखो कि वो अफ्रीका के ऊपर है। तो अफ्रीका से होते हुए नीचे से होके एक कैप ऑफ गुड होप आता है, उससे होकर के भारत का खोज हो रहा है। तो सबसे पहले पुर्तगाल के एक नाविक थे, पुर्तगाल के एक नेविगेटर थे, जिसका नाम था बार्थोलोम्यू डियाज। उन्होंने सबसे पहले जो है भारत के लिए निकला कि भारत का खोज करेंगे, लेकिन वो जो है Cape of Good Hope Africa तक आते आते जो है वो उसको उसके बाद लगा कि नहीं अब मुझसे नहीं हो पाएगा। फिर उसके बाद आप देखते हैं कि वास्को डी गामा जो है भारत को अफ्रीका होते हुए, मतलब अफ्रीका के साइड से होते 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 केप ऑफ गुड होप होते हुए इंडिया का खोज करता है। ठीक है, तो ऐसा हुआ कि मतलब आप दो रीजन समझ गए ना कि मतलब भारत का खोज क्यों किया जा रहा है। सबसे पहला रीजन था कि सर इटली के ट्रेडर्स और अरब के ट्रेडर्स, ये दोनों अपना क्या करते थे, बहुत ही ज़्यादा मुनाफा कमाते थे, जिससे क्या होता था वहाँ पहुँचते पहुँचते यूरोप पहुँचते पहुँचते भारत का सामान बहुत ज़्यादा कॉस्ट हो जाता था, बहुत ज़्यादा प्राइस हाइक हो जाता था, जिससे परेशान थे। मतलब यही दोनों के हेजमोनी, हेजिमोनी चलता था। दूसरा मैंने बताया कि फॉल ऑफ कॉन्स्टेंटिनोपल, ये एक मेन रीजन था कि जो टर्कस का जो टर्की का जो शहर है इस्तानबुल, उसे कॉन्स्टेंटिनोपल्स कहा जाता था, उस पर ऑटोमन एम्पायर ने कब्जा कर लिया और ऑटोमन एम्पायर ने ईस्ट के साथ ट्रेड को बाधित कर दिया, जिस वजह से यूरोपियन परेशान हो गए। उनको लगा कि एक और सी रूट खोजना चाहिए, इसीलिए उन्होंने सी रूट का डिस्कवर किया। जो तीसरा रीजन है वो है कि geographical condition of western country. आप ध्यान से देखिए कि वेस्टर्न कंट्री को देखिए, मतलब यूरोपियन कंट्री को आप ध्यान से देखेंगे आपको पता चलेगा कि सर ये वेस्टर्न कंट्री के बगल में तो केवल समुद्र ही समुद्र है। यस, ये पूरा समुद्र से एक घिरे हुए हैं, जितने भी वेस्टर्न कंट्री है सब समुद्र में, मतलब समुद्र के बगल में है, मतलब समुद्र से सटे हुए हैं। अभी देखो जिसके बगल में समुद्र होगा तो वो क्या चाहेगा, वो तो समुद्र के बारे में डिस्कवर कोशिश करेगा ना कि हम इस कंट्री से इस कंट्री वाया सी रूट जाए। तो ये भी एक रीजन था कि जो geographical condition of the western country जो था पूरे सराउंडेड बाय वाटर है, चारों तरफ पानी से घिरा हुआ है। इससे उस लोग का मोबिलिटी जो था यहाँ से वहाँ जाना उस लोग के लिए बहुत कठिन होता था, मतलब एक कंट्री से दूसरे कंट्री जाना कठिन होता था। इसीलिए वो लोग कोशिश करते रहते थे कि मतलब हम लोग एक बड़ा शिप का निर्माण करें, हम नेविगेशन का इस नेविगेटर टेक्नोलॉजी नेविगेशन टेक्नोलॉजी का मतलब डिस्कवरी करें। तो आप देखते हैं कि इसमें दो कंट्री स्पेन और पुर्तगाल जो है लीड रोल में रहते हैं। स्पेन और पुर्तगाल में थोड़ा ज़्यादा डेवलपमेंट होता है और ये दोनों ने क्या किया, मैग्नेटिक कंपास जो कि समुद्र में मतलब जाने के लिए ज़रूरी होता है। नेविगेशन टेक्नोलॉजी टेक्नोलॉजी है जिससे आपको पता चलता है डायरेक्शन के बारे में कि समुद्र में आप कहाँ पर हैं, कहाँ जा रहे हैं। और बिग शिप का जो है डिस्कवरी किया कौन? पुर्तगाल और स्पेन ने। आपको पता होगा पुर्तगाल और स्पेन ने पूरे वर्ल्ड को दो भाग, इस दोनों ने सब कंपास और शिप का और पूरे वर्ल्ड को दो भाग, मतलब आप जानते हैं ना कि हमारे पूरे वर्ल्ड में बीच में अटलांटिक ओशियन है, अटलांटिक ओशियन को बीच से उसकी तरफ होगा पुर्तगाल का होगा, पुर्तगाल डिस्कवर, और जो वेस्ट उसको स्पेन डिस्कवर। आप देख सकते हैं कि स्पेन के नाविक, स्पेन के नेविगेटर, नेविगेटर जो बस उन्होंने यूएसए का खोज किया, क्योंकि अटलांटिक ओशियन से वेस्ट में अब यूएसए मिलेगा। और हमारे देश की तरफ कौन आ गया? पुर्तगाल के नेविगेटर, जो कि वास्को डी गामा थे। कि नहीं आया समझ में? तो geographical condition of Europe, Europe का जो ज्योग्राफिकल कंडीशन था ना वो भी ऐसा था ना कि उसे मतलब मजबूर किया कि आप शिप बनाओ, टेक्नोलॉजी बनाओ। तो ये भी एक रीजन है कि क्यों भारत की खोज की गई यूरोपियंस के द्वारा, क्योंकि वो नेविगेशन टेक्नोलॉजी डेवलप कर रहे थे, क्योंकि चारों तरफ पानी से घिरा हुआ है, तो एक कंट्री से दूसरे कंट्री जाना उसके लिए बहुत मुश्किल होता था। तो तीसरा रीजन ये हो गया। जो थर्ड रीजन था वो था रिनेसेंस इन यूरोप। मतलब यूरोप में क्या हुआ था, पुनर्जागरण हो गया था। पुनर्जागरण का मतलब क्या होता है, एक फिर से जगना। मतलब वहाँ के लोग सब जो है ना, मतलब वो लोग मतलब मिडिल एज से मॉडर्निटी की तरफ आना स्टार्ट कर दिया। मॉडर्निटी मतलब सब कुछ में मॉडर्निटी, मतलब वहाँ ह्यूमनिज्म का विकास होने लगा, साइंटिफिक इन्वेंशन होने लगा, रिलीजियस रिफॉर्म होने लगा, बड़े बड़े शिप का निर्माण होने लगा, मैप और सी ट्रेड, सी ट्रेड कैसे करना, इस सब का डेवलपमेंट होने लगा। तो इसी के लिए आप देखते हैं कि जो स्पेन और पुर्तगाल जो है मेन लीड में होते हैं, और ये दोनों जो है पूरे वर्ल्ड को ईस्ट वेस्ट में बांट करके पुर्तगाल जो है वो ईस्ट की तरफ का खोज डिस्कवरी स्टार्ट करता है और जो स्पेन है वो वेस्ट की तरफ का डिस्कवरी स्टार्ट करता है। तो इसी समय में जो है यूरोप में क्या आ गया है, पुनर्जागरण आ गया। तो यूरोप में रिनेसेंस के आने से क्या होता है, सब कुछ का डेवलपमेंट मतलब मॉडर्निटी की तरफ यूरोप में स्टार्ट हो जाता है। तो इस वजह से क्या देखते हैं कि मतलब सी टेक्नोलॉजी, सी में ट्रेड कैसे करना है, तो उसका टेक्नोलॉजी सबका मैप बनना स्टार्ट हो गया, नेविगेशन टेक्नोलॉजी स्टार्ट हो गया, बड़े बड़े शिप का निर्माण होने लगे। इस सबसे भी जो है ये भी रीजन है कि मतलब भारत का डिस्कवरी किया गया इसी वजह से, ठीक है, क्योंकि वहाँ जो है रिनेसेंस आ गया था यूरोप में, ठीक है। जो फिफ्थ रीजन है वो है कि paying tax to enemy that is Muslim. क्या होता था कि मैंने आपको पहले ही बताया था कि रिनेसेंस आने से रिलीजियस रिफॉर्म भी स्टार्ट हो गया, ठीक है। तो हमेशा क्रिश्चियन और मुस्लिम के बीच में, क्रिश्चियन और इस्लाम के बीच में टेंशन बना रहता था, very tension between the Christian and Muslim. इसीलिए जो था आप देख सकते हैं कि जो इस रोड के द्वारा जो हमारे देश से व्यापार होता था तो किसके द्वारा होता था, अरब और इटालियन के द्वारा। अरब जो था पूरा इस्लाम था, इस वजह से क्या होता था कि अरबिक लोगों को टैक्स देना पड़ता था ना, क्योंकि भारत से जो सामान गया यूरोप में तो उसमें सबसे पहला तो भारत से सामान कौन खरीदा? अरब, अरब ने खरीदा। अरब ने क्या किया, अरब ने टर्की से होकर के इटली को सामान दे दिया। तो जब इटली को दे रहा होगा तो अरब ने अपना टैक्स भी उसमें ऐड किया होगा ना, अपना अरब ने टैक्सेज मतलब अपना ले, उस पर लेवाई किया होगा। उसके बाद मतलब कि उससे क्या होता था कि मतलब देखो क्या हो रहा है, फाइनली यूरोप के लोग जो है ना किसको टैक्स दे रहे हैं, इस्लाम धर्म के लोगों को दे रहे हैं। तो पेइंग टैक्स टू इनमी, और इस्लाम और क्रिश्चियन के बीच में हम टेंशन था उस समय, बहुत ज़्यादा टेंशन था, तो अपने इनमी को टैक्स दे रहा था। इस वजह से भी यूरोप के लोगों में मतलब गुस्सा था कि हम लोग अपने इनमी को ही टैक्स दे रहे हैं, मतलब इस्लाम धर्म वाले लोगों को हम लोग टैक्स दे रहे हैं। इस वजह से भी देखा जाता है कि भारत का डिस्कवरी किया गया, मतलब भारत के सी रूट का डिस्कवरी किया गया। तो आज के वीडियो में मैंने आपको बताया कि भारत का डिस्कवरी क्यों किया गया। मैंने आपको पांच रीजन बताए कि इस वजह से भारत का डिस्कवरी किया गया। तो मैंने आपको पहला रीजन बताया कि hegemony of Italian and Arabic trader. In short में मैं आपको बताता हूँ कि जो भारत का जो व्यापार करते थे अरब के लोग सामान को ले जाकर के इटली के लोग को देते थे, इटली पूरे यूरोप में अपना सामान को बेचते थे। तो यही दोनों लोग थे, यही दो लोग ही थे। इस वजह से क्या होता था, प्राइस हाइक हो जाता, ये दोनों अपना मनमानी करते थे, हेजीमोनी था इन दोनों का, ठीक है, हेजीमोनी ऑफ अरबिकन। दूसरा रीजन मैंने आपको बताया कॉन्स्टेंटिनोपल्स का गिरना। कॉन्स्टेंटिनोपल्स का फॉल क्या हो गया, तो आपको मैंने बताया कॉन्स्टेंटिनोपल्स पे ऑटोमन एम्पायर महमूद सेकेंड ने जो है इसको कब्जा कर लिया और उन्होंने ईस्ट के साथ जो है ट्रेड को बंद करवा दिया। तीसरा रीजन मैंने बताया कि देखो यूरोप के कंट्री सब जो है ना, ये सब सब समुद्र से घिरे हुए हैं, तो अगर जो समुद्र से घिरे होंगे तो वो इधर से उधर जा नहीं सकते, ज़्यादा मोबिलिटी होगा नहीं हुआ, उसको जाने में कठिनाई हो, तो वो लोग क्या करते हैं कि सी का सी रूट का डिस्कवर करना स्टार्ट कर। उसके लिए क्या चाहिए होगा उसको, उसको सी का टेक्नोलॉजी सब नेविगेशन टेक्नोलॉजी चाहिए होगा, बड़ा बड़ा सीप होगा। तो उसके लिए आप देखते हैं कि रिनेसेंस पीरियड भी आ जाता है यूरोप में, यूरोप में पुनर्जागरण हो जाता है, तो वहाँ के लोग सब जो है माइंड डेवलप हो जाते हैं, वो लोग जो है साइंस का डिस्कवर करना स्टार्ट करते हैं, रिलीजियस रिफॉर्म स्टार्ट करते हैं, ह्यूमैनिटीज का विकास करते हैं। और फिफ्थ रीजन मैंने आपको बताया कि फिफ्थ रीजन में जो है टैक्स जो किसको दे रहा है, तो देख रहे हैं कि आप जो ट्रेड हो रहा था शुरू में लैंड के द्वारा, जो मतलब रोड के द्वारा जो हो रहा था ट्रेड, उसमें टैक्स किसको जा रहा था, इस्लाम धर्म के लोगों को जा रहा था। तो पेइंग टैक्स टू मतलब इनवी, इनवी को टैक्स जा रहा था। ये भी एक रीजन दिया जा सकता है कि भारत का खोज क्यों किया गया, ठीक है। तो आज की वीडियो में इतना ही। आई होप कि आप लोग समझे होंगे। Thank you everyone.